है गाइस फैक्ट्सीज के एपिसोद 3 में आप सभी का स्वागत है फैक्ट्स की उपर बात करने से पहले बता दूं कि इस वीडियो के कॉमेंट सेक्षेन में वीडियो के फीडबेक के साथ साथ क्वेस्टन्स भी पूछना क्योंकि मैं ओम्नी डिडियल का चैप्टर 3 लाने वाला हूं तो जलदेल अपने क्वेस्टन्स कमेंट करो एंड क्वेस्टन थोड़े इजी मोड में पूछना और चाहो तो हाड भी पूछ सकते हो लेकिन अगर हंडेट से उपर जाएंगे मैं तभी वीडियो बनाऊंगा और आप लों हंडेट से उपर क्वेस्टन्स करने नाम की पावर का यूज करता है मतलब इन दोनों बींग्स के आइस ब्रै अडेट को करने का वे बिल्कुल सेम है फैक नमबर 16, Ben 10 के Alien Blitz Wolfer की Specialty क्या है? यही कि उसके पस Powerful Sonic Howl की Power है एंड कम Power की वज़ा से लोग इसे वी के जन भी समझते हैं लेकिन इसकी Sonic Howl की Power इतनी जद पावफुल है कि वो Clienter को आराम से हाम पहुँचा सकती है मेरे को मेरे को इसके बार में ज्यादा नहीं पता लेकिन इतना बता सकता हूं कि Clienter एक Fictional Species जिसका Appearance American Comic Books में हुआ था और इस Comic Book को Marvel Comics ने Publish किया था Fact No.15 ये Fact Can Bolt से Rated है तो Actually Can Bolt के Originally Playable Aliens के लिए प्लैन किया गया था Game Creator नाम के गेम के लिए बट जब Benton की Alien 4 Series एयर हुई तो बाद में इसे Game से Entirely Remove कर दिया बट Eventually इस Game के Omniverse Version में Can Bolt को ले लिया गया Fact No.14 ये Fact भी Can Bolt से Rated है तो Can Bolt की Roll Out Form है जिसे Ball Form के नाम से भी जाना जाता है तो ये जो Form है वो Metroid जो की एक Japanese Action Adventure Game Franchise है जिसे Nintendo ने Create किया है तो उस Franchise की एक Main Character है जिसका नाम है Samus Aaron उस Character की Morph Ball Ability से Similar है मतलब Can Bolt की Ball Form and Samus Aaron की Morph Ball Ability एक दूसरे से Similar है Fact No.13 ये Fact Diamond Edge से Rated है तो देखो तुम्हें कभी कभी लगता होगा कि Ben अगर अपने Diamond Edge के Crystals को बेचे तो वो काफी अमीर हो जाएगा और इस Topic पर तो लोग आज कल वीडियो भी बना रहे हैं मेरे को नहीं पता कि वो क्या Reason देते हैं वीडियो में पर जो इस से Rated Official News है वो ये है कि Diamond Edge Terry Knight का नहीं बनाएं और इसलिए उसके Crystal की कोई Value नहीं है मतलब उसके Crystal सारे नकली हैं तो कभी भी आपके गर Diamond Edge जैसा Sailor Diamond बेचने आए तो उससे Diamond लेकर अपना और अपने पैसों का नाकटवाएं धन्यवाद ये फैक डिटो से Rated है तो तुम डिटो के बारे में तो जानते होगे ये बेंटेन की ओरिजिनल सीज में ही अपैर हो गया था और दोनों सीज में इसका लुक थोड़ा डिफरेंट था और जो बेंटेन ओम्नियो जड़ा डिटो था उसमें कुछ एलिमेंस पिक्मिन के थे पिक्मिन एक पैजल वीडियो गेम है जिसको शिगेरू मियामोटो ने क्रियेट किया था और निंटेंडो ने पबलिश किया अब जैसा कि तुम्हें पड़ता है कि बेंट जब भी किसी नियो एलियन में ट्रांसॉम होता है तो रियक्शन देता है नियो एलियन में ट्रांसॉम होने के बाद बट आएगा ऐसा पहला एलियन था जो ओफ स्कीन अनलॉक हुए इसलिए बेंट जब फर्स टाइम इसमें ट्रांसॉम हुआ तो उसने कुछ खास रियक्शन नहीं दिया और फिर ये ट्रेंट और फॉलो किया गया और बाद में आ एक्ट्रोकैन अबिलेटीज है पर फिर वह एलेक्टिसिटी अबजाब नहीं कर सकते उन एलियन में से एक है फ्रेंग कर प्रेंग के सारे हैं अब आपको तो पता है कि कि किसी अईमे को डर्ब करने के लिए वैस आठिस चाहिए होते हैं चाहे फॉरें हो या फिर इंडिया तो actually Ben 10 original series का एक episode है जिसका नाम है Ghost Ficked Out तो इसकी English dubbing में एक line है Ben's not here Actually ये line Ghost Ficked के voice artist के audition के लिए ली गई थी Fact number 8 ये fact गेमेटर से rated है जब भी गेमेटर surprised होता है तो उसके जो rectangular pupils है pupils मतलब जो हमारी eyes में black center होता है उन्हें pupil कहते हैं प्यूपिल गेमेटर के surprise होने पर large square shape के हो जाते हैं Fact number 7 Ben original series और Ben 10 Omniverse में कई बार heat blast में transform हुआ है and Ben 10 Ultimate Alien में भी हुआ है पर इतना नहीं जितना Omniverse and original series में हुआ और Ben 10 Alien Force में तो Ben बिल्कुल भी heat blast में transform नहीं हुआ पर Ben 10 Alien Force के चलते Alien Force के दो episodes वेंजेंस और फिल्गेक्स पार्ट वन एंड बिजी बॉक्स में जब ओम्टिक्स रिकॉलिबेट होता तो इस पर heat blast का hologram देखने को मिलता पर Ben कभी Alien Force में इसमें transform नहीं हुआ और Ben 10 में off screen कभी काफी trend रहा है लेकिन डेरिक जी वाइट ने ऐसा विश्वास दिलाते हुए कहा है कि Ben कभी Alien Force में off screen भी heat blast में transform नहीं हुआ Fact No.6 Ben 10 Ultimate Alien के चलते हमें जितने भी Aliens दिखाए गए उनकी बॉड़ी पर अल्टिमेट्रिक्स का जो symbol है वो उनकी चेस्ट पर लगा होता था लगबग maximum aliens के साथ ऐसा ही है लेकिन Spitter and Mark अपचक ही दो ऐसे Aliens है जिनका अल्टिमेट्रिक्स का symbol उनकी चेस्ट पर नहीं होता और अपचक का अल्टिमेट्रिक्स का symbol उसके पेट पर होता है and Spitter का भी शायद ये पेट ही है जहां इसका अल्टिमेट्रिक्स का symbol है Fact No.5 तो देखो तुम्हें ये तो पता ही होगा कि किसी भी कार्टून या एनिमे के करेक्टर बनाने के लिए आर्टिस्ट उनकी ड्रॉइंग बनाते हैं और जो आर्टिस्ट अच्छी ड्रॉइंग बनाते हैं उनकी ड्रॉइंग सेलेक्ट कर ली जाती है शो के लिए जो शो से पहले पर कप्चक की कॉंसेप्ट आर्ट थी उनमें से कुछ का यूज बेंटन के एलियन इस्पेटर आटिक गवाना एंड कुछ अलग एलियन जो की हैं इस्प्लूट मोटिस निक्रेप एंड जजाक्त को बनाने में किया गया था मतलब इन इलियन को बनाने के लिए पर कप्चक की कॉंसेप्ट आट का यूज किया गया था एंड उसको आप लोग स्कीन पर भी देख सकते हो अपग्रेट का यूज टेक्स्टर था जो उसकी बनावट थी वो एक अनस्पेसिफाइब ब्रेंड के हाई-टेक कम्प्यूटर एंड टेबलेट पर बेजड थी वैसे रियली उसमें काफी अच्छा लुक था अपग्रेट का और किसी हाई-टेक टेकनोलोजी से कम नहीं ल देखाया जाता था एक्चुली अपग्रेड ही वो लास्ट एलियन था जिसे हमने 11 यर ओल्ड वाले बैन यानि कि फ्लेश्बेग वाले बैन के तुरू यूज होते देखा था ओन स्क्रीन फैक्ट नमबर टू ये फैक्ट वेबिक से रेलेटेड है तो जो वेबिक का डिजाइन एंड फाइटिंग स्टाइल है वो अल्ट्रमेन सीरीज के हीरो पर बेजड है अल्ट्रमेन सीरीज के बारे में जहात हो नहीं पता लेकिन इतना पता है कि ये एक जैपनीज सीरीज है एंड फॉर एक्जामपल वेबिक का जो कोस्मिक रेज अटेक है वो अल्टरामेन की एक सिगनेचर टेक्निक स्पेसियम रेस से सिमिलर है फैक नमबर वन की पहले अगर आपने शैनल को सब्सक्राइब कर रखा है तो थैंक्यू वेरी मुच अगर नहीं किया तो कर लेना यह बिलकुल फ्री है क्योंकि आपको यहां पर बेंट 10 से टेड ऐसी अमेजिंग वीडियोस मिलती रहती है फैक नमबर वन अगर मैं आपसे पूछ हूँ कि वेबिक का एक्चुल साइस कितना है हो सकता है आप मैंसे कई लोगों को इसका अंजर पता हो बट मेरे को लगता है कि आप जितने मी लोग वीडियो देख रहे हो उनमें आधे से लोगों को नहीं पता होगा कि वेबिक का साइस कितना है तो देखो किसी टोकू स्टार की हाइट निश्चित नहीं है, मतलब सभी टोकू स्टार की हाइट एक समान नहीं होती, ये उनकी appearance पर based होती है, जैसे कि जो वेबेग हमें Bent and Secret of the Omtix में देखने को मिला था, उसकी हाइट लगबग 100 feet की है, यानि कि लगबग 30.5 meters, जो समझ आ गया होगा कि टोकू स्टार की हाइट होती है, वो कोई निश्चित नहीं होती, सभी के appearance पर based होती है, और यहीं ता आज की वीडियो का लास्ट पैक्ट, आपको इस 17 पैक्स काफी पसंद आए होंगे, पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल पर पहली सब्सक्राइब जरूर कर लेना एंड बेल आइकन को भी आलपर सेट कर लेना, कमें में फीड़बेक दो या मत दो, ओमनी डिटल के चैप्टर 3 के लिए questions जरूर पूछ लो, अगले वीकेंड तक वो जरूर आ जाएगा, एक बात और इस वीडियो पर वनके लाइक कर देना, आपको जल्दी देखने को मिल जाएगा, आज की सीड़ में बस इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, थैंक्स व वाचिंग दिस वीडियो, नेक शुड़ तक गुडबाई एंड टेक केयर,